हेलो एंड नमस्ते friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ में wardrobe organization tips and ideas में लेकर आई हूँ। इन टिप्स को अपनाने से आपकी अलमारी हमेशा व्यवस्थित रहेगी। अलमारी घर का अहम हिस्सा होती है। व्यवस्थित अलमारी हमारी लाइफ को आसान बना देती है, लेकिन कभी-कभी अलमारी में कपड़ों को व्यवस्थित रखना मुश्किल हो जाता है। सबसे ज़्यादा मुश्किल टास्क लगता है अपनी वार्डरोब को ऑर्गेनाइज करना। आप अगर थोड़ा स्मार्टली काम करें तो आपकी अलमारी हमेशा सेट रहेगी, साथ ही सभी सामान रखने की जगह आसानी से मिल जाएगी। इसके लिए आप कुछ टिप्स अपना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो। चलिए, अगर आपने भी मन बना लिया है अपनी वार्डरोब को ऑर्गेनाइज करने के लिए तो सबसे पहले अपनी पूरी वार्डरोब को खाली कर दीजिए। सारा ही सामान मैंने यहाँ पर बेड पे रख दिया है। तो अगर आपका बेड भी है तो वहाँ पर बेड में और कोई सामान नहीं होना चाहिए, जो आपकी वार्डरोब में है वही सामान वहाँ पर आप रखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेल पेंट गिर गया था, तो यहाँ पर पूरे जो है इसके स्टेन लग गए हैं और मैं इन्हें काफ़ी दिनों से साफ़ कर रही हूँ, नहीं हो पा रहा है ये। तो चलिए धीरे धीरे हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा डस्ट है, तो हमें पता नहीं चलता है, लेकिन अब जो हमारी वार्डरोब होती है उसके अंदर काफ़ी सारी डस्ट जो है इकट्ठा होने लगती है, क्योंकि गर्मियों में फ़ैन वगैरह चलते हैं तो धूल मिट्टी उड़ के जमा हो ही जाती है। तो यहाँ पर पहले मैंने इसको एक माइक्रो फाइबर मैंने कपड़ा लिया है, ये बहुत ही सॉफ्ट है, तो इससे अच्छे से जो भी डस्ट है उसको मैंने क्लीन किया। उसके बाद मैंने ये होममेड स्प्रे है क्लीनर, मैंने आपके साथ में इसका वीडियो भी मैंने शेयर किया हुआ है और काफ़ी बार मैंने आपको बताया भी है कि मैंने कैसे बनाया है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इसका फुल वीडियो है, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो मैंने अच्छे से इसको क्लीन कर लिया है। यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा टाइम लगा, आधा घंटा लगा मुझे पूरी वार्डरोब को क्लीन करने में। उसके बाद मैंने यहाँ पर थीम के अकॉर्डिंग जो कपड़े हैं ना उनको मैंने ऑर्गेनाइज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने जो है थंबनेल में मैंने कहा था कि जीरो कॉस्ट ऑर्गेनाइजेशन मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। तो बस यही कुछ ऑर्गेनाइज़र हैं जो मैंने चार से पाँच साल पहले मैंने ख़रीदे थे और ये थोड़े से आ, मैं ये कहूँगी कि इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। ये मैंने टू फिफ्टी में छः पीस लिए थे, लेकिन तब से मैं इनको यूज़ कर रही हूँ, अभी तक ख़राब नहीं हुए, लेकिन थोड़ी हल्की वाली क्वालिटी है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी चीज़ों को कैसे संभाल के रखते हैं। तो मैं बहुत अच्छे से इनको अच्छे से तो क्या रखती हूँ, पर अभी तक ये पाँच साल हो गए हैं इनको, तो इनकी जो हालत है बिल्कुल सही है, आप देख सकते हैं। और इसमें ना बहुत अच्छे से कपड़े जो है ऑर्गेनाइज हो जाते हैं, तो आप अच्छी क्वालिटी का भी ले सकते हैं। ये जब नए नए आए थे शुरू में तो मैंने तब लिए थे और दो सौ पचास रुपये में छः बैग तो बहुत ही अच्छा, मुझे अच्छी डील लगी तो मैंने ख़रीदे थे। और यहाँ पे देख सकते हैं बीच में ट्रांसपेरेंट है तो दिख जाता है कि इसके अंदर मैंने कौन से कपड़े रखे हुए हैं। तो मैंने अलग अलग छः बैग्स है ना, तो उसके हिसाब से मैंने इसमें कपड़े रखे हुए हैं। और इनमें साड़ियाँ हैं, साड़ियों के साथ के जो पेटीकोट होते हैं या ब्लाउज़ होते हैं उसको मैंने अलग पैकेट में उसी बॉक्स में रखे हुए हैं, जो ये आपको ऑर्गेनाइज़र बैग दिख रहे हैं।
तो सभी को मैंने रख दिया है, चार बैग हैं जिनमें मेरी साड़ियाँ हैं सिल्क की, जॉर्जेट जो भी होती है अलग अलग तरह की जो पार्टी वेयर होती है हैवी, मैंने अलग अलग कैटेगरी में इनको रखा है। तो यहाँ पर चार बैग हैं जिनमें साड़ियाँ मैंने रखी हुई हैं और ये ऊपर की साइड में मैं रख रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो साड़ियाँ मैं रखती हूँ ना ज़्यादा यूज़ तो होती नहीं है, कभी फेस्टिवल होंगे, कोई भी जब पार्टी वगैरह होगी तभी इन्हें मैं यूज़ करूँगी, तो इसलिए मैं ऊपर की साइड में रखती हूँ ज़्यादा। पहले ना मैं सारी साड़ियों को हैंगर में हैंग करके रखती थी, इतनी ज़्यादा यूज़ तो होती नहीं थी, बस खाली उनमें डस्ट लगती रहती थी। कहने का मतलब ये है कि आप हैंगर में वही कपड़े हैंग करें जो आप डेली वेयर में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं आयनिंग कर रही हूँ। अगर आप सेकंड में चाहते हैं कि आपके कपड़े प्रेस हो जाएं तो आप ये स्टीम, ये गारमेंट स्टीमर है AGARO का, आप ये यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप कहीं पार्टी में जा रहे हैं या रोज़ आप ऑफिस जाते हैं तो फटाफट आप सेकंड में अपने कपड़ों को आयनिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके साथ में आपको दो ग्लव्स मिलेंगे और दो आपको ब्रशल मिलेंगे। और यहाँ पर ये वाटर टैंक है जो 260 ml का वाटर टैंक है, यहाँ से आप इसको फिल कर सकते हैं। मैक्सिमम लेवल दिया हुआ है, वहीं तक आपको फिल करना है। इसकी जो ऊपर आप देख सकते हैं ये सिरेमिक कोटेड प्लेटेड है। इसके साथ में आपको इस तरीके के ब्रशेस मिलेंगे जो ईजिली जो है आप इस तरीके से अटैच कर सकते हैं। और इसके साथ आपको एक वन ईयर का वारंटी कार्ड मिलता है, साथ में एक बुकलेट मिलती है जिसमें आप आसानी से देख सकते हैं कैसे इसे यूज़ करना है। चलिए यूज़ करके देखते हैं कि AGARO की गारमेंट स्टीमर कैसे वर्क करता है। अगर आप ऑफिस जाते हैं, आपका सुबह सुबह इतने टाइम नहीं है आयनिंग करने के लिए, कहीं पार्टी में जाते हैं तो फटाफट से आपको कपड़ों को आयनिंग करना है, तो ये बेस्ट तरीका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी क्रीज बनी हुई थी और रिजल्ट आपके सामने है। बिल्कुल सेकंड में अगर आप चाहते हैं अपने कपड़े आयनिंग हो जाएं तो ये आप AGARO की गारमेंट स्टीमर ले सकते हैं। ये मैंने अमेज़न से ली है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज़र है जिसे मैंने कार्डबोर्ड से मैंने बनाया है और मैंने बहुत पहले आप लोगों के साथ में शेयर किया था। तो इतना सारा यहाँ पे आप देख सकते हैं Jewellery मैंने रखा है और ये भी एक चॉकलेट का बॉक्स है, इसमें मैंने अपनी सारी इयररिंग्स रखी है। ये एक ऑर्गेनाइज़र है जो शादी में कार्ड आया था तो उसमें ड्राई फ्रूट में ये आया था तो मैंने संभाल लिया था। ये एक वाटर बॉटल का आ, कवर था तो इसको मैंने इस तरीके से DIY करके, मैंने बहुत पहले ये सब शेयर किए हुए हैं DIY कार्डबोर्ड के बहुत सारे मैंने DIY शेयर किए हैं, आप अगर आपने नहीं देखे तो ज़रूर देखिएगा। ये तो बैंगल के बॉक्स हैं, तो सारे जितने भी आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ना इस ऑर्गेनाइज़र के ही अंदर सब आ जाएंगे। तो इस तरीके से ना आप अपनी चीज़ों को कम जगह पर अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर सारी Jewellery मैंने इसके अंदर रख दी है, आप देख सकते हैं कितनी सारी Jewellery है जो सारे एक छोटे से ऑर्गेनाइज़र में अच्छे से सेट हो गई हैं।
ये भी एक स्वीट बॉक्स का डिब्बा था, इसमें भी मैंने बैंगल्स वगैरह रख दी हैं अपनी। और ये मिरर है, इसको भी मैं इसके पीछे इस तरीके से रख लूँगी। और ये ना एक मेरे को लोटस का मैंने मेकअप का सामान लिया था, तब मुझे बॉक्स दिया था तो इसमें भी मैंने सारी बैंगल्स ही रखी हैं। और ये एक डीआईवाई मैंने जो है सेरेमिक जो पाउडर होता है ना, सीमेंट या फिर आप वॉल पुट्टी, उससे मैंने बनाई थी। तो मैंने ट्रे ऐसे ही रखा है, जब भी कुछ छोटा मोटा जैसे हमारी चेन वगैरह या अंगूठी इयरिंग्स वगैरह निकालनी है तो मैं इसमें ही रख देती हूँ। और यहाँ पर ये भी ऑर्गेनाइज़र मैंने कार्डबोर्ड से बनाया है, इसमें कपड़ा चिपकाया है। ये मैंने बहुत पहले ये भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था। इसमें सारे मैंने हेयर वाले जो ये टूल्स होते हैं, जैसे हेयर ड्रायर है, आयनिंग मशीन है और ये ब्रशेज़ हैं कर्ल्स करने के लिए, तो इसमें ही रहती हैं ये यहाँ पर इस तरीके से बंद करके रख दो तो अच्छे से ऑर्गेनाइज रहती हैं अगर आप इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र में रखते हैं। अब देखिए ना, बार बार मार्केट से अगर हम महंगे महंगे ऑर्गेनाइज़र ख़रीदेंगे इतने सारे सामानों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए तो खर्चा तो बहुत ज़्यादा होगा। तो इसीलिए मैं हमेशा कोशिश करती हूँ जब भी मेरे घर में कोई भी हम शॉपिंग वगैरह करते हैं तो उसमें जो भी कार्डबोर्ड वगैरह आते हैं ना तो उनको मैं उसमें कपड़ा चिपका के या अच्छे से उसको डीआईवाई करके उसको ऑर्गेनाइज़र बना देती हूँ। तो यहाँ पर ये एक बैकपैक है जिसके अंदर मैंने छोटे छोटे जो पाउच वगैरह जो होते हैं, बैग्स होते हैं, जो छोटे पर्स होते हैं वो उसके अंदर रखे हैं। और इसके अंदर भी मैंने बहुत सारे पर्स मैंने इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रखे हैं। मैंने काफ़ी टाइम पहले ये ऑर्गेनाइज़र जिसमें रखे हैं ना, ये मैंने लिया था सेवन हंड्रेड का, अभी भी अमेज़ोन में अवेलेबल है। और सेम ऐसे ही ना मैंने एक डीआईवाई करके भी बनाया है, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। ये एक बड़ा बैग है जिसमें मैंने छोटे छोटे बैग्स और ये एक झोला मैंने रखा हुआ है इस तरीके से, तो इससे इसकी शेप भी ख़राब नहीं होती है और काफ़ी सारा सामान कम जगह में अच्छे से आ जाता है। और ये देखिए, ये मैंने एक ऑर्गेनाइज़र बनाया है जिसे अभी रखा था आ, मैंने, वो मार्केट का है और ये मैंने घर पर बनाया है। तो जितने भी सूट वगैरह होते हैं आ, इनको मैंने इस तरीके से पैक करके इसके अंदर रख दिए हैं। तो इससे ना अच्छे से ऑर्गेनाइज रहते हैं क्योंकि ये वाले सूट वगैरह इतने पहने नहीं जाते हैं। और ये जो पॉली बैग देख रहे हैं ये टी शर्ट के साथ में आया था, जॉकी की जो टी शर्ट वगैरह होती है ना, तो उसमें भी मैं पैक करके रख देती हूँ। मैं कुछ भी नहीं फेंकती हूँ, मुझे जो लगता है कि ये यूज़ में है तो मैं उसको अच्छे से यूज़ करके ही रखती हूँ। तो जैसे यहाँ पर ये एक कार्डबोर्ड है, तो हम एक बनाएंगे ऑर्गेनाइज़र, और ये ऑर्गेनाइज़र हम ऐसे बनाएंगे, इसमें ना हमें सिलाई करनी है ना ही हमें इसे चिपकाना है। बस ये एक पुराना स्वेटर था मेरी बेटी का, तो इसको मैंने कट कर लिया है। इसकी स्लीव्स मैंने रख दी हैं, ये भी अभी यूज़ में आएंगी। तो इसके जो ऊपर के फ्लैप थे इन्हें हमें कट कर लेना है। तो मैंने आपके साथ में बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र मैंने इस तरीके से बनाए हैं अलग अलग तरह के, ये बिल्कुल अलग है। तो यहाँ पर मैंने इसके फ्लैप को चिपका दिया है मास्किंग टेप से, और यहाँ पर ये इसको स्वेटर हम पहना देंगे।
और उसके बाद इस तरीके से मैंने इसको सेट कर लिया है। यहाँ पर इसको मैं बाद में जो है चिपका लूँगी। ऐसे भी छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर ये जो बनियान होती है ना, जब फट जाती हैं तो मैं इनको भी संभाल लेती हूँ। आपने देखा होगा मैंने बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र में इनका यूज़ किया है। और ये जो फ्लैप हमने चिपकाए थे, इस पर मैंने स्लीव्स पहना दी है। इसको बिल्कुल आपको चिपकाना नहीं है, कुछ नहीं करना है। इसको अंदर की तरफ़ मैं फोल्ड करके इसके अंदर इसको नीचे की तरफ़ हम इसको रख देंगे। इससे क्या फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और जो नीचे का बेस है ना, वो भी मज़बूत हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल मिनटों में आपका एक ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो गया। तो सारे ऑर्गेनाइज़र जो मैंने बनाए हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, इन सब के मैंने DIY आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं। सारे मैंने हाथ से बनाए हैं। इस तरह के ना अमेज़ोन में भी मिलते हैं, आपने देखा होगा, काफ़ी महंगे मिलते हैं। मुझे तो लगता है कि जब अगर आपको बनाना आता है तो फिर मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे घर में इतना सारा सामान होता है उन्हें ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। मुझे नहीं लगता कि इतने सारे ऑर्गेनाइज़र ख़रीदने चाहिए। अगर आपको आता है, आपके पास है तो आप, समय है तो आप बनाकर देखिएगा। तो यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज़र मैंने बनाया है मेरी जो जीन्स है उनको रखने के लिए। अब पता है मैं यहाँ पर ना जीन्सें जब रख रही थी, मैंने कहा इतनी सारी जीन्सें, आपको पता है यहाँ पर ग्यारह जीन्स, अभी मैंने काउंट भी की है, ग्यारह जो पैंट और जीन्स है वो निकल के आई हैं। जब कभी कहीं जाओ तब तो मिलती नहीं है ये। तो सभी को मैंने अच्छे से फोल्ड किया। यहाँ पर मैंने इनको आयनिंग नहीं की है क्योंकि मैं बहुत कम ही जीन्सों को आयनिंग करती हूँ। जब ज़्यादा ही लगता है तो बस अब तो मैंने स्टी जो गारमेंट स्टीमर है ना उसी से ही करती हूँ मैं, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। जब जाओ तो बस सेकंड में आपकी आयनिंग हो जाती है। अब बिल्कुल झंझट नहीं है कि आपको रोज़ आयनिंग करनी है या बाहर आपको आयनिंग करने के लिए देना है। तो ये सारे ऑर्गेनाइज़र देखो बातें बातों में मैंने सबको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर दिया। इसमें मैंने सारे टॉप रखे हैं और दूसरे वाले बास्केट में मैंने यहाँ पे टी शर्ट्स रखी हैं। तो सबको आप ना कैटेगरी के हिसाब से रखिए, जो आपके पार्टी वेयर हैं या फिर जो आपके डेली वेयर वाले टी शर्ट्स हैं। यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं आ, मैंने लेगिंग्स रखी हैं और दूसरे वाले में मैंने जो मैं एक्सरसाइज के लिए जाती हूँ जिम, वो वाले मैंने कपड़े रखे हैं। ये छोटी वाली बास्केट है, ये वाली बास्केट, इसमें सारे जिम के ज़्यादा नहीं है, दो ट्राउज़र दो टी शर्ट हैं, यही मैं पहनती हूँ क्योंकि मैं एक महीने जाती हूँ, दो महीने जाती हूँ, उसके बाद मैं फिर स्किप कर देती हूँ, मैं ऐसा ही करती हूँ हमेशा। लेकिन आ, कोशिश करती हूँ जाने की। और वो अलमारी से ना इतना सारा सामान निकल आया है, ये जो यूज़ का ही नहीं है तो इसको मैं दे दूँगी किसी भी ज़रूरतमंद को। और कुछ तो सर्दियों के कपड़े आप देख सकते हैं वो भी निकल आए हैं। तो अभी गर्मियों का टाइम है, बस गर्मियों के ही कपड़े मैंने रखे हैं। तो जब भी जो सीज़न होता है उसके हिसाब से ही अपने वार्डरोब में आप कपड़ों को रखें। बाकी आप अपने बेड के अंदर रख सकते हैं या ऐसी जगह जो वार्डरोब के ऊपर वाली साइड होती है जहाँ पे आप ज़्यादा आपका हाथ नहीं जाता है तो वहाँ पे आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये blanket करने का, फोल्ड करने का मेरा सबसे बेस्ट तरीका है। एम्बलेफ की तरह आप फोल्ड करो तो इससे इस बहुत अच्छे से ये जो है फोल्ड तो होता ही है, साथ में कम स्पेस में आप इसको रख सकते हैं। आप चाहें तो इसको जो कुशन कवर होते हैं ना उसको पहना के भी आप इसको कुशन बना सकते हैं। तो गर्मियों के टाइम पे ना मैं इसको बेड में फैला के नहीं रखती हूँ क्योंकि वाइट है, गंदा भी हो जाता है और जब एसी चलाना होता है तभी मैं इसको यहाँ से निकालती हूँ। और ये वाला एरिया यहाँ पर सारी Bedsheet, कुशन कवर वगैरह ही रखे होते हैं। ये एक DIY organiser है जिसमें मैंने Bedsheet को इस तरीके से मैंने ऑर्गेनाइज़ करके रखा है। ये भी मैंने आप लोग साथ में शेयर किया है। और ये मेरे हाथ में एक थ्रो है जो मैंने होम सेंटर से लिया है। काफ़ी सारे फ्रेंड्स मुझे पूछते हैं कि ये आपने कहाँ से लिया है। और ये देखिए, ये एक ऑर्गेनाइज़र है जो होली में मिठाई आई थी तो उसका बैग था ये, तो मैंने इसमें साइड से कार्डबोर्ड चिपका के पेपर लगा के मैंने इसको ऑर्गेनाइज़र बना दिया है। तो यहाँ पर कुछ मैंने जो है कर्टन्स मैंने वॉश किए थे, तो इसको मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पर रख दूँगी। ये जो ऑर्गेनाइज़र है ये भी मैंने कार्डबोर्ड से DIY करके बनाया है। तो यहाँ पर अलमारी के यहाँ पर मैंने डोर में भी मैंने एक ऑर्गेनाइज़र हैंग करके रखा है। और यहाँ पर मेरे हाथ में ना ये एक एसेंशियल पाउच है जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। ये चंदन वाला फ्लेवर है, ये मैंने होम सेंटर से लिया है। इसकी जगह ना आप अगरबत्ती का भी यूज़ कर सकते हैं। नेप्थलीन की बॉल तो आप ज़रूर रखें अपनी वार्डरोब में। और एक मैं आपको आइडिया देना चाहती हूँ, जैसे आ, कोई भी डब्बी हो आपके पास, उसकी जो ढक्कन है उसमें पहले खूब सारे आप होल कर दीजिए और उसके अंदर आप कॉटन डाल दीजिए और एसेंशियल ऑयल होता है वो उसमें डाल दीजिए और उस डब्बी को अपनी वार्डरोब में रख दीजिए, बहुत अच्छी खुशबू रहेगी आपके उसमें। तो ये ऑर्गेनाइज़र, इसमें काफ़ी सारा सामान मैंने रखा हुआ है। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका फाइनल लुक। और ये रही मेरी वार्डरोब जो बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन लग रही है और एक एक सामान अच्छे से विजिबल भी हो रहा है। देखकर तो ना बहुत ही ज़्यादा मन को सुकून मिल रहा है। तो आप भी अपनी वार्डरोब को अच्छे से ऑर्गेनाइज कीजिए और ये एहसास आपको भी होगा। तो ये बिफोर लुक है जिसमें बहुत सारे जीन्स, टॉप, सूट, साड़ियाँ, Bedsheet हमने एक ही वार्डरोब में रखी है। I hope friends आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए बाय।